हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल electricalhub में। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं आज हम एक RO को फ़िल्टर, सारे फ़िल्टर चेंज करने के लिए आए हैं, क्योंकि काफ़ी समय हो गया है इन फ़िल्टरों को, अराउंड डेढ़ साल या डेढ़ साल से प्लस हो चुका है। तो यहाँ पे टेस्ट की भी प्रॉब्लम आ रही है और साथ में पानी भी बहुत कम आ रहा है। तो हम इसका जो हमारा स्पन फ़िल्टर होता है वहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, जिसे हम सब फ़िल्टर भी कहते हैं। तो यहाँ पे देखते चूड़ी वाला यहाँ पे फ़िल्टर था, तो मैंने यहाँ पे चूड़ी वाला फ़िल्टर लगाया। पहले इसका हाउजिंग होता है उसको क्लीन कर लिया और फ़िल्टर लगाने के बाद हम इसकी जो कवर होता है, रैपर होता है, उसको निकाल रहे हैं और उसके बाद इसकी हाउजिंग में देख सकते हैं इसको डाल करके टाइट कर देंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें, चैनल में नए हैं सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगती है लाइक कर दें, साथ में बेल आइकन का बटन दबा दें, जिससे होगा क्या मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएँगे। तो यहाँ पे हम RO को नीचे उतार लेते हैं, क्योंकि ये जो RO है इसके जो फ़िल्टर हमारे चेंज होंगे वो पीछे साइड से ओपन होगा और वहीं से हम इन फ़िल्टरों को चेंजेस करेंगे। तो वीडियो में बने रहें, यहाँ पे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा कि फ़िल्टरों को कैसे चेंज करते हैं, इसके पाइपिंग किस तरीके से होती है। और इसमें एक प्रॉब्लम और है कि इसमें एसबी नहीं है, तो यहाँ पे एसबी को भी यहाँ पे लगाया जाएगा, क्योंकि जो कस्टमर है उनने कह रखा है कि इसमें एसबी को भी लगाएँ। तो हम एसबी को भी यहाँ पे कनेक्ट करेंगे, किस तरीके से करेंगे वो सब स्टेप बाय स्टेप आप देख सकते हैं। तो सिंपली हमने इसका कवर यहाँ पे ओपन कर लिया है, चार स्क्रू थे वो हमने खोल लिए हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारे pre carbon, sediment, post carbon और Membrane यहाँ पे लगा हुआ है। तो सिंपली हम इन फ़िल्टरों को यहाँ पे से रिमूव करेंगे। तो सारे फ़िल्टर हम यहाँ पर रिमूव कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारे टोटल फ़िल्टर चेंज होने हैं, तो हम सिंपली यहाँ पे रिमूव करेंगे और इस पे हम फ़िल्टरों को फिर ऐड करेंगे जो न्यू फ़िल्टर हैं। और उसके बाद देखते हैं क्या इसमें हमारी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है या कुछ रह गई है। तो वीडियो को स्किप ना करना, क्योंकि यहाँ पर आप बहुत कुछ सीखेंगे और बहुत कुछ देखेंगे।
तो सिंपली पहले यहाँ पे हम सारे फ़िल्टरों को रिमूव कर रहे हैं। तो दोस्तों मेरे चैनल में आपको इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड काफ़ी वीडियो देखने को मिल जाएंगी। वहाँ से आप अगर इलेक्ट्रॉनिक का काम सीखते हैं तो काफ़ी कुछ आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि मेरी वीडियो में अराउंड साढ़े तीन सौ वीडियो अपलोड हैं, तो वहाँ से कुछ ना कुछ आपको सीखने को मिलेगा। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन का भी बटन दबा दें। तो यहाँ पे मेरे फ़िल्टर सारे निकल चुके हैं। उसके बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं फ़िल्टरों की हम फिटिंग करेंगे जो भी हमारे यहाँ पे लगते हैं। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे मेरा sediment फ़िल्टर है और इस पर हमारी दोनों साइड सेफ्टी कैप लगी होती है, उसको हम रिमूव करेंगे और इसमें हम करेंगे फिट पुश टाइप elbow. तो यहाँ पे मैंने पुश टाइप elbow को फिट कर लिया है और उसके बाद हम इसको यहाँ पे कनेक्ट कर रहे हैं। एक एक करके इसको हम सीरीज वाइज जोड़ते जाएंगे, क्योंकि कई मैंने वीडियो में RO का जो हमारा क्रम होता है, जिस तरीके से हम इसके जो भी पार्ट्स होते हैं उनको ऐड करते हैं, जोड़ते हैं, मैंने कई वीडियो में इन चीज़ों के बारे में बताया हुआ है। अगर आपको सेपरेट और डिटेल वीडियो देखनी है तो उसके लिए आप मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएं और वहां से वीडियोस पर जा कर के ढेरों सारे वीडियो को देख करके बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। और RO का स्कीमेटिक डायग्राम भी आपको उधर मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं Pre carbon है और इसमें हमारा तीर का निशान, एरो का निशान होता है, क्योंकि हर वीडियो में ये सब बताना तो उचित नहीं है। तो यहाँ पे हम सीधे बता देंगे कि क्या हमारा sediment लगा, ये हमारा कार्बन लगा। बाकी हमने दोस्तों sediment कार्बन इधर उधर शिफ्ट कर दिया है। पहले हमारा इधर कार्बन है, दूसरे हाथ में जो हमारा है वो sediment है, लेकिन जो इनपुट है वो sediment पे ही जा रहा है नीचे से, इस पर कंफ्यूज ना होएं। और अब ये कार्बन पर आउटपुट बच गया हमारा। अब ये आउटपुट जाएगा हमारा आगे को। उससे पहले हम यहाँ पे जो Membrane है, Membrane की हाउसिंग को ओपन कर लेते हैं। तो ये ओपन हो चुकी है। इसमें से जो हमारी पुरानी Membrane है, जो कि देख सकते हैं काफ़ी लाल और गंदी हो चुकी है, जो भी इसमें लेयर्स होती हैं वो क्या हो गई होंगी, इसमें ब्लॉक हो जाती हैं। और उसके बाद हमारा पानी का फ्लो भी बहुत कम हो जाता है, टेस्ट बदल जाता है, ये देख सकते हैं।
किस तरीके से इसका कलर हो चुका है। तो हम इसको साइड करते हैं और जो हाउसिंग होती है उसको भी यहाँ पे क्लीन कर लेते हैं थोड़ा। तो मेरा ये हाउसिंग क्लीन हो चुकी है और ये यहाँ पर मेरी Membrane है, लिक्विड Membrane, इसको हम ओपन करेंगे और उसके बाद इसके हाउसिंग में फिट करेंगे।
पुस्तकों के अनुसार पत्र लिखने वाले का कागज़ के बनाए फ़ोन फ़ोन का एक प्रति
तो ये मेरी यहाँ पे फिट हो चुकी है
आपके
और इसको अच्छी तरीके से टाइट भी कर लेंगे ताकि हमारी कहीं से कोई लीकेज ना हो।
आपके भाई
तो हाउसिंग हमारी यहाँ पे फिट हो चुकी है। तो उसके बाद हम जो एसबी होता है, क्योंकि अब हमारा जो फ़िल्टर है उसके बाद हमारा एसबी का ही कनेक्शन होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो यहाँ पे पहले एसबी लगी हुई थी, लेकिन एसबी ख़राब होने के कारण यहाँ पे एक एल्बो लगा हुआ है। तो इसको हम रिमूव करेंगे और यहाँ पे लगा देंगे हम एसबी को,
जुलाई दस दो हज़ार अठारह।
क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं एल्बो के मदद से यहाँ पे पाइप को कनेक्ट किया हुआ है।
निकेतन
ये हमारा आउटपुट है जो कि एसबी पर लगेगा और ये हमारा एसबी का इनपुट है। इस पर दोस्तों या तो एरो के निशान दिए होते हैं या इनपुट आउटपुट लिखा हुआ होता है। इन चीज़ों का आप ध्यान रखें और पाइप को अच्छे से प्रेस करें। जब भी आप पाइपिंग करें तो पाइप को अच्छे से प्रेस करें, क्योंकि कई बार होता है क्या, प्रेस अच्छे से नहीं हुआ होता है तो उसके बाद हमें लीकेज की समस्या देखने को मिलती है। और ये हमारा जो कार्बन फिल्टर था उसके इन पे चला जाएगा। ये देख सकते हैं ये हमारे कार्बन नहीं आउट पे, कार्बन फिल्टर के आउट पे चला गया। ये से हमारा Sediment नीचे Sediment का गया है, इनपुट Sediment पे गया हुआ है, ये Sediment फ़िल्टर पे गया है और ऊपर से कार्बन से होते हुए सीधे मोटर पे को जा रहा है। ये हमारा बीच में एसबी लगी है, मोटर पे चला जाएगा और जो मोटर से आउट होगा वो हमारा देख सकते हैं ये जो है वो हमारा कहाँ लगेगा, Membrane पे। ये हमारी Membrane सेट कर ली और जो ये पाइप है देख सकते हैं ये हमारा Membrane पे इन हो जाएगा। ये पाइप दोस्तों मोटर का आउटलेट है, ये ध्यान रखें।
करता है। यह बाएँ
मैं दिखा देता हूँ आपको ये कहाँ से आया हुआ है।
थोड़ा
यही है पाइप जो हमारा मोटर का आया हुआ है, मोटर के आउटपुट।
विभिन्न विभिन्न प्रकार के पत्रों में प्रकरणों के प्रकरण के यहाँ भिन्न भिन्न प्रकार के लिखा जाता है। भा, भाई बहन
उसके बाद देख सकते हैं ये हमारा आउटपुट है जो Membrane से निकलता है, उसको हम यहाँ पे सिंपली लगा देंगे
अनुवाद मित्र अभिभावक कारों मैनेजर
और ये हमारा होगा पीने वाला पानी। तो इस पाइप को मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ पे इसको कनेक्ट कर देता हूँ।
लेटर में to relatives
तो ये मेरा पीने वाला पानी हो गया कनेक्ट, जो कि टैंक में जा रहा है।
my dear
उसके बाद हम यहाँ पे टेस्ट कर लेते हैं और इसको चला करके देखेंगे।
my dear
बाकी हम एसबी के कनेक्शन यहाँ पे कर लेते हैं, मोटर के साथ पैलर में होंगे यहाँ पे।
friend
एसबी मोटर एडाप्टर, इनकी एक एक वायर एक साथ जोड़ लेते हैं।
my dear
फिर से सुनना, एसबी मोटर एडाप्टर, इनकी प्लस वाली वायर एक साथ ले ली और दूसरी फिर एसबी मोटर एडाप्टर इनकी माइनस वाली एक साथ ले ली।
dear
तो इस तरीके से हम इसको पैलर पे कनेक्शन करते हैं।
dear Soni dear friend your dear friend Mohan लिखे।
बाकी हम इसमें देख सकते हैं ये इनपुट है हमारा, जो कि टोंटी से होते हुए आ रहा है। जो हमारा सब फिल्टर है उसके इनपुट पर दे देंगे और जो इसका आउटपुट है वो दे देंगे हम RO पे।
परिचितों को dear mister Ramesh dear miss dear mister को
तो ये रह गया हमारा जो Pre filter है, इसका आउटपुट चले गया हमारे वो RO के इनपुट पे।
को
अब हम इसके बाद इसको एक बार चला करके देखेंगे कहीं पे कोई लीकेज या किस तरीके से यहाँ पे पानी खोल देते हैं, किस तरीके से यहाँ पे पानी छान रहा है या वर्किंग कर रहा है, उसको हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं।
Boy of the letter
तो ये रहा हमारा मेन बोर्ड, इसको हम इस पर लगाते हैं।
boy of the letter प्रत्येक पत्र का होता है। यह
और यहाँ पे देख सकते हैं जहाँ जहाँ पे हमारी लीकेज की जैसी प्रॉब्लम आ रही है वहाँ पर हम इसको सही से प्रेस करेंगे और थोड़ा वेट करेंगे अभी हम, क्योंकि स्टार्टिंग टाइम में सब फ़िल्टर नए हैं तो Membrane के बाद भी जो पानी होता है
होना
छनने में थोड़ा टाइम लग जाता है नए फ़िल्टर में।
और भाव अनुरूप
तो थोड़ा हम वेट कर लेते हैं यहाँ पे, क्योंकि हमारा आउटपुट आना शुरू हुआ है। अभी देख सकते हैं कुछ कुछ बूंदें गिर रही हैं, जो ड्रेन वाटर होता है उसकी कुछ कुछ बूंदें यहाँ पे गिर रही हैं।
में करना था। मैं अपने
तो यहाँ पे हमारा आउटपुट ड्रेन तो आना शुरू हो चुका है,
विराम चित्रों और
लेकिन इनपुट में थोड़ा अभी जो पीने वाला पानी होता है उसमें थोड़ा टाइम लगेगा अभी। तो मैं थोड़ी देर चलने देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ।
रखा जाना चाहिए।
तो यहाँ पे देख सकते हैं ये मेरा आउटपुट आ रहा है, ये मेरा इनपुट पानी आ रहा है, पीने वाला पानी है, जो कि काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर आ रहा है।
मैं
क्योंकि जितना ज़्यादा ये चलेगा अभी उतना ज़्यादा इसका सर्कुलेशन होगा।
यह पत्र पाक्षिक
तो देख सकते हैं जैसे ही अभी चला गया, थोड़ी देर और चलने देता हूँ, ये फिर से आ चुका है।
हो।
और उसके बाद मैंने यहाँ पे देख सकते हैं एफ आर को बदला है और यहाँ पे एक post carbon filter को भी ऐड किया हुआ है।
विभाजित प्रभावित करते
और मेरा RO एकदम फर्स्ट क्लास यहाँ पे चल रहा है। ये देख सकते हैं पानी काफ़ी अच्छे तरीके से दे रहा है।
सोचूँगा।
तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें।